नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी पाठशाला पर। मैं हूँ Ankit Avasthi. आप हैं मेरे साथ में एक बेहतरीन टाइटल पर चर्चा करने के लिए, और चर्चा इस बात की है कि सोचिए जरा कि आपको ये सुनने के लिए मिले कि भारत की तेल की जरूरत खत्म हो जाएगी। अब ये सुनने में एक तरह से ऐसा लगता है कि पता नहीं भारत को कोई जड़ी बूटी मिल गई है क्या, क्या भारत ने कुछ ऐसा पा लिया है क्या जिसके बारे में हमें अभी तक नहीं पता था, कुछ ऐसा हुआ है क्या? जी हाँ, आप लोग इस बात को बहुत अच्छे से सुनें, क्योंकि भारत की ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि भारत के पास ऑयल रहना चाहिए। जैसा आप सभी जानते हैं, अपने घर के अंदर घर का जो राशन है वो खरीदा जाता है इस हिसाब से कि हमारे पास 30 दिन तक के भोजन की पर्याप्त व्यवस्थाएँ हों। आपके घर में जब भी कोई चीजें पेरिशेबल और नॉन पेरिशेबल गुड्स के रूप में आती हैं, मान लीजिए कि आपने अनाज लिया तो इस समझ के लिया जाता है कि साल भर दोबारा ना खरीदना पड़े। आपको लगता है चीनी खरीदनी है तो आप इस तरह खरीदते हैं कि चलो 7 दिन तक दोबारा ना खरीदें, एक ही बार में लेकर आ जाते हैं। इसी प्रकार से अन्य मसाले जब आप लेकर आते हैं किचन में तो कोशिश करते हैं कि 7 दिन, 10 दिन, महीने भर के हिसाब से खरीद लिए जाएं। ठीक इसी प्रकार से जब आपको पेरिशेबल गुड्स में आपको सब्जियां खरीदनी है, फल खरीदना है, तो आप सोचते हैं कि एक बार में 3-4 दिन का खरीद लें। लेकिन देश की ऊर्जा आवश्यकता जो कि डेली है, यानी तेल खराब हो ना हो सब चीजें साइड में है, लेकिन डेली की आवश्यकता है कि मुझे मेरी गाड़ी चलानी है तो तेल तो डलेगा ही। और ऐसी स्थिति में जब देश की कुल इंपोर्ट का 85% ऑयल, देश की कुल कुल आवश्यकता का 85% ऑयल इंपोर्ट किया जाता हो, यानी कि खरीदने से ही काम चलता हो, तो उस समय कितने दिन का रिजर्व हमारे पास हो, यह बड़ी चुनौती है। विचार करिए कि भारत को अपनी कुल ऊर्जा आवश्यकता, दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है भारत तेल खरीदने के मामले में, क्रूड ऑयल खरीदने के मामले में, और भारत जैसे देश का जहां पूरा काम 85% खरीदने पर आधारित है, जिसमें इन दिनों हम सबसे ज्यादा रूस से खरीद रहे हैं, बड़ा सवाल यह है कि हम कितने दिन का तेल खरीद के घर में रखें ताकि भविष्य में किसी प्रकार की चिंता आपातकाल की अगर हो जाए तो हमें टेंशन ना लेनी पड़े। बोले आपातकाल की चर्चा क्यों करते हो? क्योंकि 90s के दशक में भारत ने वो समय देखा है जब हम हैंड टू माउथ स्थिति में आ गए थे। ऐसा क्यों? हमारे पास तेल खरीदने के लिए तो पैसा था, लेकिन तेल इतना महंगा हो गया क्योंकि खाड़ी युद्ध हो गया। अमेरिका ने खाड़ी देशों के ऊपर हमला बोल दिया। खाड़ी युद्ध इराक और ईरान वाला जो मामला फंसा, इसके बाद में स्थिति ऐसी बढ़ी कि तेल के दाम आसमान छू गए, भारत की अर्थव्यवस्था चरमरा गई, यानी कि कंगाली में आटा गीला हो गया। उस समय भारत की स्थिति पहले ही डामाडोल थी और तेल ने महंगा होकर हमें यह याद दिला दिया कि ऐसे नहीं चलेगा। भारत ने 90 का दशक बड़ी मुश्किल से काटा तेल की किल्लत में रहते हुए। अट्ठानवे में जाकर अटल जी ने यह विचार किया कि यार ऐसे तो काम नहीं चलेगा, देश को ऐसी समय भाई युद्ध भी हो जाए, मान लीजिए रशिया यूक्रेन कंफ्लिक्ट जब हुआ तो कंफ्लिक्ट के शुरुआती दौर में तो धड़ाधड़ न्यूज ये आ रही थी कि सैंक्शन लग गए, सैंक्शन लग गए, सैंक्शन लग गए। कहीं से भी ये गुड न्यूज नहीं आ रही थी कि वहाँ से गेहूँ बिकना शुरू हो गया, कि तेल बिकना शुरू हो गया। तो कोई भी युद्ध लगभग 30 से 35 दिन तक ऐसी स्थिति में रहता है कि कोई और ऑप्शन सोचा ही नहीं जाता। यह माना जाता है कि अब दुनिया में अंत होकर रहेगा, लेकिन धीरे धीरे फिर रास्ते खुलने लगते हैं। ऐसी स्थिति में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो एनर्जी एसोसिएशन है, आईएईए के नाम से जिसे आप जानते हैं, उसका मानना है कि किसी भी दुनिया के देश के पास अगर उसे भारत जैसे या फिर दुनिया का कोई भी देश जैसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सर्वाइव करना है तो ऐसी स्थिति में उसके पास लगभग 90 डेज से अधिक का ऑयल रिजर्व रहना चाहिए। अर्थात उसका देश कोई सा भी, जैसे मान लीजिए इंडिया है, अगर भारत में कोई स्थिति ऐसी विकट आ जाए कि पड़ोस में कहीं युद्ध चल रहा हो या दुनिया में कहीं भी युद्ध चल रहा हो, तो 90 दिन तक अगर तेल हम तक ना भी पहुँचे तो निर्बाध रूप से हमारी कंपनीज देश की इकोनॉमी को चला सके। तब तक हमें इतना ग्रेस पीरियड मिल जाएगा कि हम उसका ऑप्शन क्रिएट कर लेंगे, साइकोलॉजिकली तैयार हो जाएँगे, पैनिक सिचुएशन पैदा नहीं होगी। अगर यही सब बातें हैं तो इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार कुछ डिसीजन ले रही है। डिसीजन क्या? ऐसे ऑयल रिजर्व बनाने की कोशिश की जा रही है जो आपातकाल के समय काम आ सके। अर्थात जैसे आप लोग घर में अनाज खरीदते हैं तो अनाज को खरीदकर एक बड़े से टैंक में भरकर रख देते हैं कि इसको भविष्य में यूज करेंगे, या फिर गोडाउन के अंदर आप अनाज डाल देते हैं कि इसे भविष्य में यूज करेंगे। अनाज तो रखा जा सकता है, तेल जो कि बहुत जल्दी उड़ता है, वेपर बहुत जल्दी बनता है, इसलिए उसे सुरक्षित रखने का बहुत तगड़ा तरीका ढूंढना होगा। इसलिए सरकारों की ऊपर यह एक जिम्मेदारी आ रखी है कि हम आपातकाल से कैसे निपटें। आपातकाल से निपटने के लिए भारत सरकार ने इन दिनों किसी एक वस्तु, एक क्षेत्र पर कार्य करना शुरू किया है, और वो क्या है? ऑयल रिजर्व तो हमें बनाने हैं। क्या हमारे पास बिल्कुल भी ऑयल रिजर्व नहीं है क्या? बिल्कुल है। हमारे पास 9 दिन का तो सरकारी ऑयल रिजर्व है। 9 दिन का सरकारी ऑयल रिजर्व है का मतलब है कि सरकार ने खुद से अपने स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व बनाए हुए हैं, जिससे हम लगभग 9 दिन सर्वाइव कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमारी और कंपनीज हैं, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज, चाहे वो बीसी, बीपीसीएल हो, एचपीसीएल हो, रिलायंस हो, ये जितनी भी कंपनीज हैं, इनके पास कुल मिलाकर के लगभग चौहत्तर, सिक्सटी नाइन डेज के आसपास या सिक्सटी सेवन डेज के आसपास का रिजर्व है। यानी कुल मिलाकर हम लोगों के पास 74 डेज का ऑयल रिजर्व है। अभी भी हम जो 90 डेज की या 94 डेज की जो एक्सपेक्टेशन है उसे फुलफिल नहीं करते हैं। ऐसी स्थिति में हमें और ऑयल रिजर्व्स बनाने होंगे। बनाने के लिए फिलहाल जो चर्चा चल रही है वो है नमक वाली जो चट्टाने हैं उनके अंदर ऑयल रिजर्व बनाए जाएँ। नमक की चट्टानें कहाँ पर तलाशी जा रही हैं? वो तलाशी जा रही हैं राजस्थान में। राजस्थान नमक उत्पादन के लिए प्रमुख क्षेत्रों में से एक है। आपको मालूम है देश के कुल नमक उत्पादन में जिस प्रकार से तटवर्ती क्षेत्रों का बहुत, बहुत योगदान है, गांधी जी की दांडी यात्रा भी नमक उत्पादन के लिए जानी जाती है, लेकिन राजस्थान की बहुत सारी लेक जैसे सांभर झील है या फिर बीकानेर के आसपास जितनी भी लवणीय झील हैं, उन सबके तलहटी में लवण युक्त चट्टाने हैं। उन चट्टानों में ही तेल को संचित रखने के बारे में विचार किया जा रहा है। आज हम क्यों चर्चा कर रहे हैं? हम इसलिए चर्चा कर रहे हैं क्योंकि इंडियन एक्सप्रेस में एक एक्सप्लेन छपा, उसमें लिखा गया कि oil reserve in salt caves, यानी कि नमक की जो गुफाएँ हैं उनमें ऑयल रिजर्व बनाने के पोटेंशियल को तलाशा जा रहा है कि क्या यह संभव है, इसको तलाशने का प्रयास किया जा रहा है। कौन तलाश रहा है? तो गवर्नमेंट की एक कंपनी है जिसका नाम है engineering consultancy firm engineers India, जिसको कि मतलब EIL के नाम से जाना जाता है। ये राजस्थान में पॉसिबिलिटी तलाश रही है कि कैसे नमक की चट्टानों के अंदर तेल को संचित किया जा सकता है। इसको ध्यान में रखते हुए ये पूरी तरह से ऐसे प्लान्स बना रहे हैं कि राजस्थान में साल्ट की गुफाएँ बनाकर, नमक की गुफाएँ खोदकर, साल्ट की बड़े-बड़े गड्ढे खोद करके नमक को तो बाहर निकाल दिया जाए और उसमें तेल भर दिया जाए, इसकी संभावना तलाश रहे हैं। आपके दिमाग में सवाल बनेगा, दुनिया भर के लोग क्या ऐसे ही करते हैं क्या? जी हाँ, चीन के अंदर भी देखिए जमीन में गड्ढे खोद करके तेल भर रखा है, अमेरिका में भी देखिए जमीन में गड्ढे खोद करके तेल भर रखा है। तो फिर इंडिया क्या कर रहा है? इंडिया भी ऐसा करता है। इंडिया के पास ऑलरेडी तीन ऑयल रिजर्व हैं, विशाखापट्टनम में है, मैंगलोर में है, पादुर में है। विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश, मैंगलोर कर्नाटका, पादुर कर्नाटका, इन तीनों में हमारे पास में ऑयल रिजर्व्स हैं। हम यहां पर अपना ऑयल सुरक्षित रखते हैं। लेकिन ये जो ऑयल की कैपेसिटी है ये बड़ी लिमिटेड प्रकार की है। कितनी है? 5.33 मिलियन मैट्रिक टन है हमारे पास। भविष्य के लिए हम दो और चीजों पर चर्चा कर रहे हैं। एक 4 मिलियन मैट्रिक टन का चांदी खोल उड़ीसा में तलाशा जा रहा है और एक 2.5 मिलियन टन का पादुर के अंदर तलाशा जा रहा है। इन दोनों की वजह से भविष्य में हम 6.5 मिलियन टन की क्षमता और बढ़ा लेंगे। लेकिन इसके बावजूद भी भारत स्ट्रेटेजिक रिजर्व में इन तीन के साथ इन दो को जोड़ने के बावजूद राजस्थान में संभावनाएँ तलाश रहा है। बड़ा सवाल यह बना, क्यों तलाश रहा है? क्या होता है साल्ट से बनी हुई स्टोरेज में, ऐसा क्या होता है स्टोरेज के अंदर? तो मेरे प्यारे साथियों विचार करिए, जब इतनी बड़ी मात्रा में जमीन के अंदर गड्ढा खोदकर तेल भरा गया होगा तो एक प्रकार से ये तो जमीन के भीतर ही तेल का कुआँ बना दिया गया है कि तेल इस तरह भर दो कि यहां पर तेल के कुएँ की तरह ही बाद में तेल निकाला जा सके। लेकिन बड़ा विचार यह है कि ये कितना बड़ा कुआँ बनेगा या फिर कितनी मेहनत लगेगी इस गड्ढे को खोदने में, क्योंकि स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व अगर इतना ही आसान होता तो निश्चित ही हम अब तक तो खोद चुके होते। इसका मतलब बहुत मीटर्स गहरा, डेढ़ दो मतलब डेढ़ दो किलोमीटर गहरा गड्ढा बने, उसको अंदर से बहुत बड़ा बनाया जाए और उसमें यह सुरक्षा प्लान की जाए कि इसमें किसी भी प्रकार से तेल लीक ना हो जाए, अंदर ही अंदर पूरा लोहे की या जिसकी भी चट्टान वो लगानी है, शीट लगानी है, जो भी मटेरियल गले नहीं वो वो लगा दिया जाए। इस प्रकार से चीजें अगर बनाई जाएँ तो ये बनाना बहुत ही खर्चीला काम भी है और स्ट्रेटेजिकल काम भी है। स्ट्रेटेजिकल क्यों? कल को ऐसा ना हो कि भाई भूकंप आ जाए तो तेल फैल गया, या फिर दुश्मन ने गोला गिरा दिया तो आसपास की दुनिया को नुकसान हो गया। तो ऐसी जगह भी तलाशनी है कि वहाँ पर तेल के कुओं में आग भी ना लगे। इन सबको ध्यान में रखते हुए इन्हें बड़ी सोच समझ के साथ बनाया जाता है। लेकिन चूँकि गड्ढा खोदने में बहुत खर्चा आता है तो अमेरिका वाले क्या करते हैं, वो एक टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं और वो टेक्नोलॉजी आपको भी जान करके मजा आ जाएगा। क्या टेक्नोलॉजी पर काम करते हैं साहब ये लोग? ये दिमाग इस तरह से लगाते हैं कि साहब मान लीजिए कि ये जमीन है, इस जमीन के अंदर यहाँ पर ऑयल वो है, मतलब नमक की लेयर चल रही है। नमक मतलब NaCl, potash, ये सब यहाँ पर लेयर के अंदर नमक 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 की पूरी चट्टान ही है। इंसान यहाँ ऊपर रहता है, ठीक है साहब। अब क्या करते हैं अमेरिका वाले, वो यहाँ पर पाइप डाल करके, ये डाल दिया एक पाइप, एक पाइप डाल करके यहाँ पर इस प्रकार से पाइप डाल करके अंदर पानी छोड़ देते हैं। यहाँ पर पानी छोड़ दिया, पानी छोड़ दिया तो क्या होता है कि ये नमक की जो चट्टानें हैं ना, ये आए हुए पानी से गलने लगती हैं। अब भाई आपको पता है नमक में पानी मिलाओगे तो बहुत अच्छे से घुल जाता है, और जब ये घुलने लगता है तो यहाँ पर एक और पाइप डालकर, ये दूसरा पाइप डाल दिया, और दूसरा पाइप डालकर इस पानी को वापस पंप करके ऊपर ले लिया जाता है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? मतलब ऑयल की वो जो नमक की चट्टान है ना, उसमें ड्रिल करके केवल पाइप छोड़ा और पानी छोड़ दिया, पानी पिघलने लगा, पानी गलने लगा और उसको सोखने के लिए इधर से दूसरा पाइप डाल दिया और वो पानी सोख करके उसको बाहर फेंक दिया। ये तरीका अमेरिका वाले सबसे ज्यादा अपनाते हैं, आप यहां पर देख सकते हैं। इंडिया में अगर छह, पांच या छह मिलियन मैट्रिक टन का ही स्टोरेज है, इनके पास 700 मिलियन मैट्रिक टन का स्टोरेज है। आप अंदाजा लगा सकते हैं इंडिया से कितने गुना ज्यादा ऑयल का स्टोरेज इनके पास है। यानी इनके पास तो 3-4 साल से अधिक का ऑयल स्टोरेज है अमेरिका वालों के पास, इसीलिए ये दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों में से एक है। ठीक है, अच्छा, तो ऐसी स्थिति में बड़ा सवाल यह बना कि साल्ट के अंदर सबसे बड़ा फायदा क्या होता है। तो फायदा यह हुआ कि इस प्रकार से जमीन के भीतर गड्ढा करके गला करके उस मिट्टी की जगह जो नमक है ना उसको बहा दो, अंदर गड्ढा बन जाए। दिमागधारी काम हो गया ये तो। मतलब आप पानी डाल करके पहले साल्ट को गलाओ, पानी के साथ मिलकर वो ब्राइन बनेगा, ब्राइन को सोख करके बाहर फेंक दो, गड्ढा बन गया। गड्ढा बनने के बाद आप आराम से अपना काम कंटिन्यू कर सकते हैं। ये काम जो है सॉल्यूशन माइनिंग के नाम से किया जाता है। एक कनाडा की कंपनी के द्वारा कैसे इस काम को किया गया आप इसे यहां पर देख सकते हैं। देखिए, ये कनाडा की एक कंपनी है, उसने बिल्कुल ऐसे ही इस तरीके से काम को किया। इन्होंने बकायदा इस क्षेत्र में जाकर के प्रॉपर तरीके से ऐसे ही साल्ट माइनिंग करी थी। देखिए ये इनकी कंपनी है, इन्होंने जमीन के अंदर ड्रिल किया, ये देखिए ड्रिलिंग कर दी इन्होंने प्रॉपर तरीके से, ये गई ड्रिल। ये सॉल्ट की चट्टान थी, इस सॉल्ट की चट्टान में इन्होंने पानी छोड़ दिया यहां पर प्रॉपर तरीके से ऊपर से नीचे की तरफ ये पानी आ गया। धीरे धीरे पानी छोड़ा, पानी यहां गलने लगा, इस चट्टान को गलाने लगा जो मट उसकी बनी हुई है सॉल्ट की।
ये गली हुई चट्टान को इन्होंने उल्टा वापस से यूज ले लिया सोखने के लिए। ये पानी वापस से ऊपर चढ़ना शुरू हो गया, ये ऊपर की तरफ चढ़ना शुरू हुआ। आप इसको देख सकते हैं यहां पर ये जो गुफा सी बनती चली जा रही है ना, यही इनके लिए सबसे काम की चीज है। सोचकर देखो, नेचुरली जमीन की तो प्रोटेक्शन मिल गई, यानी कि अगर किसी ने ऊपर बम गोला भी गिरा दिया तो नीचे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि नमक की जो चट्टान है वो तो नीचे घुस करके है। ऐसी स्थिति में प्रॉपर तो प्रोटेक्शन जमीन का मिल गया, नीचे पूरी गड्ढा बन गया और उस गड्ढे में जाकर के ऑयल भर दिया। क्यों? क्योंकि जो सॉल्ट है ना वो नमक को अवशोषित नहीं करता। यहां से इसको बाहर निकाला, प्रॉपर इवोपरेशन माध्यम से नमक को बाहर निकाल लिया और इस प्रकार से नमक को ट्रेन में भर करके लाद दिया और ट्रेन लेकर निकल दी, पोटेशियम लेकर सोडियम लेकर के ट्रेन चलना शुरू हो गई। यह काम जो है कनाडा के अंदर हो रहा है। इंडिया में किसी भी कंपनी के पास ऐसी एक्सपर्टाइज नहीं है। इसी कारण से भारत इस एक्सपर्टाइज के लिए जर्मनी की एक कंपनी के साथ बातचीत में है। क्या सर ये जरूरी है क्या इस तरह से करना? बिल्कुल जरूरी है। क्यों जरूरी है एक बार के लिए देखिए। जरूरी इसलिए है क्योंकि ओपेक प्लस कंट्रीज हाल ही में फिर से ऑयल की कटौती कर दी है। ऑयल की कटौती का मतलब बाय the way OPEC क्या होता है, हमने अपने एप्लीकेशन अपनी पाठशाला पर प्रॉपर इन्फोग्राफिक डाला हुआ है। ऑयल प्रोड्यूसिंग मतलब एक कंपनी कंट्रीज हैं जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम और एक्सपोर्टिंग कंट्रीज का है। ये देश आपस में मिलकर तेल के उत्पादन को नियंत्रित करते हैं, यानी तेल का उत्पादन कितना हो, मार्केट में उसका भाव कितना हो, ये निर्धारित करते हैं। ठीक है, इन्होंने हाल ही में क्या किया, तेल का उत्पादन घटा दिया। उत्पादन घटेगा तो क्या होगा? उत्पादन घटेगा तो मांग पर प्रभाव पड़ेगा, डिमांड इंक्रीज होगी, सप्लाई घटेगी तो दाम बढ़ेंगे। इन देशों को तेल भेजने से पहले दाम बढ़ाने हैं, दाम बढ़ा करके ही ये सप्लाई को बढ़ाएंगे, ठीक है ना। इस प्रकार से भारत के पास तो चलो फिलहाल के लिए रशिया एक ऑप्शन है। अगर रशिया हमारे पास ऑप्शन नहीं रहा होता तो आज दुनिया में तेल का भाव 200 डॉलर प्रति बैरल से ऊपर होता ओपेक की हरकतों के कारण। खैर कोई बात नहीं, भारत को मालूम है कि इनसे कैसे निपटना है। इसी कारण से भारत जानता है कि स्थितियों से निपटने के लिए हमारे पास स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व का होना अच्छा जरूरी है और यही कारण है कि इंडिया इस तरह की चीजों को सपोर्ट कर रहा है। भारत इंडिया के अंदर प्रॉपर तरीके से इंडियन ऑयल स्ट्रेटेजिक रिजर्व को बनाने का प्रयास कर रहा है। सबसे पहले हमें 1990 के दशक में इसकी आवश्यकता पूरी हुई थी। अटल जी ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में जाकर के पहली बार निर्माण का प्लान जारी किया। 2005 के अंदर अट्ठाईस करोड़ रुपए इनके बनाने की लागत आंकी गई थी स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व की, और पहले फेज के अंदर तिरपन दशमलव तीन लाख टन क्षमता वाले हमने तीन ऑयल रिजर्व बना लिए थे, जो कि मैंने अभी हाल आपको बताए कर्नाटका और आंध्र प्रदेश के अंदर। तो फिर सवाल बना कि सॉल्ट की केव चर्चा में क्यों आई? क्योंकि यह सस्ती पड़ती है। सस्ती क्यों पड़ती है? क्योंकि आपको खड्डा खोदने में पैसा खर्च नहीं करना, दूसरा सॉल्ट तेल को अवशोषित नहीं करता, इसलिए दोनों प्रकार से तेल बचा रह जाता है। इसको ध्यान में रख करके काम किया जा रहा है। बड़ा सवाल, क्या कहती हैं दुनिया की एजेंसीज? तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी आईईए का कहना है कि दुनिया में जितने भी देश हैं उनके पास 90 दिन का कम से कम तेल का रिजर्व होना चाहिए। भारत के पास जो ऑयल रिजर्व है फिलहाल के अंदर वो 9.5 डेज का है, लेकिन हमारी जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज हैं, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज जितनी भी हैं, उनके पास अगर तेल देखा जाए तो चौसठ पॉइंट चौसठ पॉइंट पांच दिन का तेल उनके पास भी है। कुल मिलाकर हमारे पास चौहत्तर दिन का ऑयल रिजर्व है, सोलह दिन का ऑयल रिजर्व हमें और बढ़ाना है अंतरराष्ट्रीय स्टैंडर्ड्स के अनुसार, क्योंकि भारत उस ग्रुप में शामिल है जो ये मानता है कि दुनिया के पास नब्बे दिन का तेल रिजर्व होना चाहिए। इसके लिए हमें सॉल्ट केव्स बनाना आसान रहेगा, जल्दी रहेगा, सस्ता पड़ेगा और हमको सुरक्षित भी रहेगा। ठीक है, इस काम के लिए हम अमेरिका को एज ए रेफरेंस मान सकते हैं, क्योंकि अमेरिका का अधिकांश ऑयल रिजर्व ऐसे ही सॉल्ट केव्स के अंदर रखा हुआ है। लगभग 727 मिलियन बैरल तेल अमेरिका के पास रिजर्व है, जहां इंडिया के पास में ऑयल रिजर्व 5.33 मिलियन बैरल है, उनके पास 727 मिलियन बैरल ऑयल रिजर्व है अमेरिका वालों के पास में। यह चीज आपको समझ में आ जानी चाहिए। ठीक है साहब। अच्छा, इसके लिए हम लोग किसके साथ प्लान कर रहे हैं, तो EIL नामक जो कंपनी है उसका, भारत की जो कंपनी है उसका इन दिनों जर्मनी की एक कंपनी जिसका नाम है डीप डॉट केबीबी, उसके साथ संवाद चल रहा है, क्योंकि इनके पास में इस चीज की एक्सपर्टाइज है। तो ये दोनों लोग मिलकर के भारत में इस प्रकार का deep dot KBB oil reserve बनाने में भारत की मदद करेगा। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छे से समझ में आई हो, और अगर यह जानकारी समझ में आई हो तो आपसे गुजारिश इतनी ही करेंगे कि चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा साथियों के साथ साझा कर दीजिए। बाकी आपकी क्या समझ है वो आप अपने कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। जरूरी सूचना जान लीजिए मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान प्रशासनिक सेवा परीक्षा तैयारी के लिए हमने जो foundation batch prelims plus mains का सत्रह सब्जेक्ट का लॉन्च किया है, उसकी कल आखिरी तारीख है। आज और कल आपके पास दो दिन हैं। यदि आप चाहते हैं तो इस फाउंडेशन बैच में एंट्री ले लें। परसों से इस बैच में एंट्री नहीं होगी। यहां पर आप लोगों के लिए ऑलरेडी 21 एडुकेटर्स मैंने लगाए हैं। साथ में आठ तारीख से रोजाना चार से लेकर छह घंटे की क्लासेस शुरू होंगी। पंद्रह हजार रुपए फीस है, लेकिन एक से लेकर सात तारीख के बीच में फीस हमने पचहत्तर सौ रुपए रखी है। और साथियों ये कोर्सेज आप लोग एक से सात तारीख के बीच में ही खरीद पाएंगे। प्रीलिम्स और मेंस राजस्थान प्रशासनिक परीक्षा तैयारी के लिए सत्रह सब्जेक्ट्स, जिसमें कि math, reasoning, English, science and technology, Hindi, तमाम सारे सब्जेक्ट्स हमने इसके अंदर योगा, बिहेवियर, एथिक्स, पबेड सब शामिल किए हैं। इनमें प्रीलिम्स की तैयारी को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले आगे फोकस किया जाएगा। मेंस के जो बाकी सब्जेक्ट है वो प्रीलिम्स को टारगेट करते हुए आगे बढ़ते हुए बढ़े जाएंगे। कंप्लीट कोर्स की अवधि एक साल रहेगी, लेकिन अगर परीक्षा थोड़ा सरकती भी है या फिर देरी होती है तो हम एक पॉइंट पांच साल की वैलिडिटी के साथ में आपको यह कोर्स उपलब्ध करा देंगे। इसमें हमें कोई भी ऐतराज नहीं होगा। इसीलिए आपसे कहा जा रहा है कि यदि आप में से कोई भी साथी ऑनलाइन एजुकेशन के साथ इतने नॉमिनल कीमत पर इतनी अधिक अच्छी पढ़ाई, ये नॉमिनल क्यों कहा रहा हूं, क्योंकि इतने सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ाने की राजस्थान में फीस है एक लाख रुपया और राजस्थान की ऑफलाइन कोचिंगों की फीस यह है और ऑनलाइन कोचिंगों की फीस है साठ से लेकर पैंसठ हजार रुपए। यह काम मैंने आपको पंद्रह हजार में करके दिया और वो भी एक से लेकर सात तारीख के बीच में मात्र पचहत्तर सौ रुपए में अवेलेबल कराया है। अगर आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमने आपके लिए लिंक पिन किया हुआ है, वहाँ जाइए, प्रॉपर तरीके से हमारा डेमो देख लीजिए कि वहाँ क्लासेस कैसे होंगी। एप्लीकेशन पर इस प्रकार से डेमो वीडियो का ऑप्शन दिया हुआ है, आप वहाँ जाइए, बढ़िया तरीके से जितने भी एडुकेटर्स वहाँ अवेलेबल हैं उनके डेमो देखिए। नटराज बैच के नाम से है, बढ़िया से चलाकर डेमो देखिए। डेमो वीडियो के ऊपर ही परचेज का ऑप्शन है, वहाँ जाकर आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं। आपके सामने तमाम एडुकेटर्स के यहाँ पर ऑप्शन उपलब्ध करवाए गए हैं, बढ़िया से जाकर के आप क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। क्लासेस ऑफलाइन स्टाइल में पढ़ाई जाएँगी, यानी टीचर बोर्ड पर भी लिखेगा। हैंड रिटन नोट्स मैंने पैरेलली बनवा दिए हैं, अगर जरूरत होगी आप लोगों को तो हम उन्हें प्रिंटिंग कॉस्ट पर आपके घर उपलब्ध करवा देंगे। उनके लिए आपसे हम क्लास के अंदर ही डिमांड मांग लेंगे, जिन्हें जरूरत होगी वो आप हमारा फॉर्म भर दीजिएगा। आउटसाइडर्स भी हमारे कोर्सेज को ले सकते हैं। कुछ इस प्रकार से आपकी क्लासेस डेमो के अंदर हमने डलवा दी हैं, आप जाकर देख सकते हैं। ठीक है मेरे प्यारे साथियों, ये हमारे हेल्पलाइन नंबर हैं। आपसे गुजारिश है कि हमारे हेल्पलाइन नंबर में एक नंबर है जिसका नंबर 4184 है लास्ट में, ये हमारा नंबर नहीं है। कुछ बच्चे इस फ्लो फ्लो में आगे निकल जाते हैं और उन्हें लगता है कि एट थ्री तक तो है, एट फोर भी सर के पास ही होगा, तो एट फोर नंबर हमारे पास नहीं है, कृपया करके। और अब हो ये रहा है कि इन एट फोर वालों के पास बच्चों की ऑनलाइन ऑलरेडी पूरे टाइम कॉल चल रही होती है, इनके पास कॉल कर रहे होते हैं, लोगों को लगता है एट फोर भी सर का ही होगा, वो किसी अननोन महिला के पास जाकर बोलता है। अब वो महिला इतनी इरिटेट हो चुकी हैं कि आज उनका कॉल आता है और वो कहती हैं कि अगर आपने मेरे पास नंबर पर कॉल कर दिया तो मैं बता दूँगी कि ये कुछ भी गलत हो रहा है मेरे साथ, परेशान हो गई हैं वो। तो आपसे गुजारिश है कृपया करके उस नंबर को ट्रोल ना करें, उस पर कॉल ना करें, ठीक है ना। अच्छा, बाय the way, बाकी सात दिन का करंट, सात दिन के लिए हमने ई बुक भी अवेलेबल कराई हुई है, आप जाकर के हमारे एप्लीकेशन पर लास्ट मंथ का करंट अफेयर हिंदी और इंग्लिश में मात्र तीस रुपए में जाकर एक्सेस कर सकते हैं, उपलब्ध है। अपनी पाठशाला एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से, एप्पल स्टोर से, विंडो से डाउनलोड किया जा सकता है। बढ़िया से जाइए, क्लासेस ले लीजिए। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।